हेलो फ्रेंक्स वेलकम टो वार चैनल कैसे है आप सब तो आपने कल देखा कि हम लोग यूस्टन आये है आपने अमारे रोड ट्रिप का वीडियो देखा तो अभी यूस्टन में हम हमारे एक फ्रेंड के घर पर रुके है श्याम एंड हैतल तो अभी सुबह सुबह गरमा गरम घर पर फाफडा जली भी बन रहा है तो कैसे बनाते हो और हम कैसे एंजोई करते है तो चलिए मैं आप लोगों को दिखाती हूँ तो यह देखिए गरम गरम फाफडा तो मैंने तो घर पर बहुत बार ट्राई किया है तो मेरे से नहीं बन रहा है पर यह श्याम इतना इजी विली फाफडा बना रहा है और ये एकदम ही बाहर जैसा दिख रहा है तो मैं तो अभी इतना खाने वाली हूँ तो मुझे बहुत मजा रहा है गाठिया की ये दूसरी टाइब है तो इसको हम गुझडाती में तो वनेला गाठिया बोलते हैं आप लोग क्या बोलते हैं मुझे कमेंट में बताएए तो यह देखे इतना फटाफटी है तो बना रही है तो अभी हमें दोट है बनी हुई जलेवी हैं तो मैं तो फर्स्टे में इसे घर की बनी हुई जलेवी खा रही हु यूएसे में तो मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ खाने के लिए जलेवी बन गई है अच्छे से तली हुई और अब इसको शुगर के कोटिंग के लिए इसमें डाल दिया है तो फाफडा जलेवी के साथ खाने के लिए कच्छे पॉपी दा का सैलर है जो बन रहा है अभी इसमें अभी तड़का लगने वाला है तो यह इनकी प्रिपरेशन है तो कितना अच्छा ऐसे दीख रहा है तो आग तो सुबर सुबर बहुत मजा आने वाला है तो फाफडा बीना मिर्च के तो अधूरव है तो यहां पर यह चार तरह की मिर्च है जो अभी तलने वाली है तो यह यह हमारा सुबह का ग्रांड ब्रेकफास्ट तो यहां यूएसे में इसे कहां इसे मिलता है बट हमारे फ्रेंड ना इतना इजीली घर पर फटा फट बना दिया है तो आप देख रहे हैं यह दो तरह के गाठिया है फाफडा और मेरे बोला कि गुजराती में इसको वनेला गाठिया बोलते हैं यह सैलोड है तली हुई मीर्च और यह कडी है जो बेसन से बनती है तो यह भी है ग्रीन चटनी है और स्वीट में जले भी है और इनके साथ चाय कोफी तो होता है तो हम तो बहुत आज एंजोई करने वाले हैं तो फ्रेंड्स यह देखी हमारी फाइनल पाफडा जलेवी की डीश है और यह श्याम और हैतले जिनों इतनी मेहनत से इतना अच्छा बनाया है तो अभी हम लोग बहुत खूश है और बहुत एंजोई करने वाले है तो बस यह था मेरा आज का वीडियो और आपको कैसा लगा हमें तो हमारे फ्रेंड ने इतना अच्छा ग्रांड ब्रेकफास्ट कराया है आपके फ्रेंड ने क्या कराया है मुझे कमेंट करके जरूर बताएगा तो अब हम नेक्स वीड तर तर तो था ने हुगा हुगा है